हेलो फ्रेंड, मैं Smriti आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel study with Smriti में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ जनजातियों के पर्व त्योहार के बारे में। इसे मैंने झारखंड के ज्योग्राफी विषय से लिया है और आज मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि झारखंड के विषय के जो ये प्रमुख टॉपिक हैं उसे मैं क्लियर करा दूँ और इसके बाद जो भी जो भी बचे हुए टॉपिक हैं उसको भी दो तीन दिन के अंदर क्लियर कराऊं। जल्द से जल्द मैं ज्योग्राफी विषय को ख़त्म करने वाली हूँ और इसके बाद एक नया विषय लूँगी जिसमें लोक प्रशासन हो सकता है और फिर उसके बाद लोक प्रशासन के साथ साथ मैं जहाँ पॉलिटी विषय को भी पढ़ाऊँगी जो झारखंड से संबंधित होगा, उसे भी कराऊँगी। तो आप बने रहिए मेरे क्लास में और मेरे चैनल पर भी आप बने रहिए और ऑब्जेक्टिव क्लियर और ऑब्जेक्टिव प्रश्न के लिए आप मेरे अनअकैडमी चैनल को भी देख सकते हैं और उससे भी आपका काफ़ी कुछ हेल्प हो जाएगा और बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे। तो आप अनअकैडमी चैनल को भी आप फॉलो कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरे एक एक दिन में दो से तीन वीडियो, तीन से चार वीडियो चाहिए तो आप अनअकैडमी चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं, उसमें भी मैं बराबर बनी हुई हूँ। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो प्राचीन काल से ही झारखंड में पर्व एवं त्यौहार की परंपरा रही। ये पर्व त्यौहार अलग अलग ऋतुओं में किसी न किसी उपलक्ष्य में अत्यंत उल्लास एवं श्रद्धा से मनाया जाता है। झारखंड के जनजातियों में कुछ प्रमुख त्योहार निम्न हैं। पहला है फगुआ। यह फागुन की अंतिम पूर्णिमा एवं चैत के प्रथम दिवस का त्योहार है। यह होली का झारखंडी रूप है। पूर्णिमा के दिन अखरा में एरंड या सेमल की डाली को गाड़कर पाहन के द्वारा संवत काटा जाता है। इसके बाद लकड़ी, पुआल आदि लेकर जला दिया जाता है। यह पूजा आधी रात को होती है। चारों ओर मांदर, ढाक, नगाड़ा आदि लेकर फगुआ संगीत चलता है। सुबह राख का टीका लगाया जाता है। होली के एक दिन पहले ये पूजा की जाती है और इसमें पाहन के द्वारा संवत काटा जाता है और पुआल और लकड़ी में आग लगाया जाता है और इसके चारों तरफ लोग रात भर नाचते रहते हैं, गाते रहते हैं और उसके साथ साथ जब दूसरे दिन सुबह में इसी राख का टीका भी लगाते हैं। किसान जो होते हैं, किसान समुदाय, वे अपने खेतों में धूल उड़ाने के लिए निकल जाते हैं। स्नान कर पुरखों तथा देव या ईश्वर को हड़िया का तपान, मुर्गे की बलि एवं पुआ, धुसका, बर्रा, छिलका आदि प्रसाद चढ़ाए जाते हैं। ये ये सभी प्रसाद जो होते हैं वो बिना नमक के बनाए जाते हैं। इस दिन रंग खेलते हैं, तो सारे लोग रंग खेलते हैं। दोपहर के बाद स्नान कर अबीर खेलने निकलते हैं। अखरा में फगुआ संगीत की बहार रहती है। दूसरे दिन लोग जंगल में शिकार खेलने जाते हैं और लौटने पर जो शिकारी होते हैं उनके पांव धो जाते हैं। तो इस प्रकार से फगुआ का पर्व मनाया जाता है झारखंड के आदिवासियों के द्वारा। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं सरहुल त्योहार के बारे में। यह मुंडा, उरांव, खड़िया, संथाल, हो आदि जनजातियों का विशेष त्योहार है। इसमें सदानों एवं अन्य झारखंड वासियों की भी भागीदारी रहती है। इस पर्व को मुंडा जनजाति सरहुल, उरांव जनजाति खद्दी, संथाल जनजाति बापरवा या खड़िया जनजाति जाकेर कहते हैं। तो आप इसको याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से ऑब्जेक्टिव पूछे जा सकते हैं।
यह प्रकृति से संबंधित त्योहार है। यह झारखंड का बसंतोत्सव है। यह चैत माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है। इसे ये भी याद करने वाला विषय है कि चैत माह के शुक्ल पक्ष के तृतीया को मनाया जाता है। इस पर्व में साल वृक्ष की अहम भूमिका होती है। आदिवासियों के जीवन का आधार साल वृक्ष है और उसमें वो लोग देवता का वास समझते हैं, इसलिए इस पेड़ का और भी ज़्यादा महत्व स्थान, महत्वपूर्ण स्थान रखता है और इसी साल वृक्ष के आभार प्रकट करने के लिए ये लोग सरहुल का पर्व मनाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं मंडा पर्व के बारे में। यह पर्व बैसाख महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया को आरंभ होता है। इसमें महादेव अर्थात शिव की पूजा की जाती है। यह पर्व जो होता है आदिवासी और सदान दोनों में प्रचलित होता है। मंडा पर्व जो होता है आदिवासी भी मनाते हैं और सदान भी मनाते हैं। इस पर्व में उस उपवास रखने वाले जो पुरुष होते हैं उसको भगता कहा जाता है और जो महिला व्रती होती हो तो उसको सोखताइन कहा जाता है। इसमें भक्ताओं को धूप धुवन की अग्निशिला के ऊपर उल्टा लटका कर झुलाया जाता है और दहकते अंगारे पर चलाया जाता है। यह महादेव की सबसे कठोर पूजा है। ये काफ़ी कठोर पूजा है। इसमें क्या होता है कि भक्ता को आग के ऊपर उल्टा लटका दिया जाता है और उल्टा लटकाने के बाद जब उसके बाद उसके बाद उनको उतार करके वहाँ से और फिर आग का जो अंगारे होते हैं, दहकते हुए अंगारे होते हैं, उसके ऊपर उनको चलाया जाता है भक्ताओं को। तो ये काफ़ी कठोर पूजा होती है और शिव जी की पूजा होती है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं और जानते हैं सावनी पूजा के बारे में। यह पर्व सावन महीने के शुक्ल पक्ष की सप्तमी को मनाया जाता है। इसमें देवी की पूजा बकरे की बलि देकर एवं हड़िया का तपान चढ़ाकर की जाती है। सावनी पूजा जो होती है इसमें ये देवी की पूजा होती है और इसमें बकरे का बलि दिया जाता है और हड़िया का तपान चढ़ाया जाता है। अब आगे हम लोग जानते हैं कदलेटा पूजा के बारे में। तो यह पर्व भादो महीने में कर्मा पर्व से पहले मनाया जाता है। सावन के बाद भादो आता है तो भादो महीने में जो कर्मा पर्व होने वाला होता है उसके पहले यह पर्व मनाया जाता है। यह पर्व मेढकी भूत को शांत करने के लिए मनाया जाता है। तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि मेढकी भूत को शांत करने के लिए कौन सा पर्व मनाया जाता है, तो ये है कदलेटा। पाहन हड़िया उठाता है जिसके लिए वह पूरे गांव से चावल लेता है। पूरे गांव में वो घूमता है और वहां से चावल लेता है। अखड़ा में भेलवा, साल, केंदू की डालियां रखकर पूजा की जाती हैं। मुर्गे की बलि दी जाती है। अखड़ा के डाल को लेकर लोग अपने अपने खेतों में गाड़ देते हैं। जो अखड़ा में जो डाल गाड़ी जाती है, भेलवा, साल और केंदू की जो डालियाँ डाली जाती हैं, उसको वहाँ से निकाल कर उखाड़ करके और जो आदिवासी समुदाय होते हैं वे लोग अपने अपने खेतों में इसको गाड़ देते हैं और ऐसी मान्यता है कि इससे फसल अच्छी हो जाती है। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कर्मा पूजा के बारे में। तो सरहुल पूजा के साथ साथ जो कर्मा पूजा है ये झारखंड के प्रमुख त्योहारों में से एक है। जैसे कर्मा झारखंड के कर्मा जो है वो झारखंड के दो सर्व प्रमुख त्योहारों में से एक है, एक सरहुल है और एक दूसरा है कर्मा। यह प्रकृति से संबंधित त्योहार है। ये काम।
ये है कर्म की जीवन में प्रधानता इस त्योहार का महत्वपूर्ण संदेश है। ये त्योहार यह संदेश देता है कि कर्म की प्रधानता है। इस त्योहार का महत्वपूर्ण संदेश यही है और यह आदिवासियों और सदानों में समान रूप से लोकप्रिय है। लेकिन सभी में करवा पर्व को मनाने का जो तरीका होता है, विधि होता है, वो अलग अलग होता है, वो उसमें थोड़ा अंतर आता है। मुंडा आदिवासियों में कर्मा पर्व को दो श्रेणियाँ होती हैं, जैसे राजकर्मा और देशकर्मा। राजकर्मा घर आँगन में की जाने वाली पूजा है या पारिवारिक पूजा है, जबकि देशकर्मा अखरा में की जाने वाली गाँव की सामूहिक पूजा है। पूजा के दिन उन लोग होते हैं जो कर्मा व्रत रखते हैं, उसको उसको उपवास रखना होता है। उरांव जनजाति के द्वारा मनाए जाने वाले कर्मा पर्व का स्वरूप थोड़ा भिन्न है। इसमें पूजन स्थल पर कर्मा वृक्ष की तीन डालियाँ गाड़ कर पूजा की जाती हैं। और भी प्रमुख बहुत सारी विधियाँ हैं इसको मनाने का, तो सबको यहाँ मेंशन करना थोड़ा मुश्किल था क्योंकि आंसर बहुत लंबा हो जाता, तो इतना इतना काफ़ी है। अब आगे बढ़ते हैं नवाखनी। नवाखनी त्यौहार के बारे में जानते हैं। और ये जो नवाखनी त्यौहार ये कर्मा पर्व के बाद मनाया जाता है। कर्मा पर्व के पहले जो मनाया जाता है वो कद कदलेटा पर्व है और उसके बाद हाँ कदलेटा पर्व कर्मा पर्व के पहले मनाया जाता है और कर्मा पर्व के बाद मनाने वाला जो पर्व है वो है नवाखनी। कर्मा पर्व के बाद नवान नवान मतलब नया अन्न, और नया अन्न को खाना ही नवाखनी पर्व होता है। इस दिन नए अन्न को खाया जाता है। जो नया अन्न जैसे धान का उप, जो उपजता है तो उसको क्या किया जाता है, ओखल मुसर में उसका चूड़ा बनाया जाता है कूट करके। चूड़ा बनाने के बाद उसको देव पितरों को चूड़ा और दही का तपान चढ़ाया जाता है। और जब जो जब देवी और पुत्र पितरों देव देवताओं और पितरों को प्रसाद जब चढ़ जाता है उसके बाद घर के जो लोग होते हैं और फिर जो मेहमान जो आए होते हैं उन सभी को चूड़ा और दही ग्रहण किया कराया जाता है। फिर आगे हम लोग पढ़ते हैं सोहराय पर्व के बारे में जानते हैं। यह पशुओं को श्रद्धा अर्पित करने का त्यौहार है। यह कार्तिक महीने के अमावस्या को मनाया जाता है और पाँच दिनों के इस पर्व के पहले दिन जो होते हैं, दिन से ही गोंड टांडी जिसको जिसमें बथान जिसको कहते हैं, जो गांव के बाहर एक छोटा सा झोपड़ी नुमा स्थान होता है या फिर खेत के पास भी इस तरह की बथान बनाए जाते हैं और वहाँ पर जाहिर एरा का आह्वान किया जाता है। तो ये देवता होते हैं उनका आह्वान किया जाता है और रात में युवक युवतियों के जो दल होते हैं वो प्रत्येक गृहस्थियों को के यहाँ जाकर गो का पूजन करते हैं। जो लड़के लड़कियाँ युवक युवतियाँ जो होते हैं वे लोग रात के रात में सब जितने भी गृहस्थ लोग होते हैं गांव के उन सभी के घर जाते हैं और उनके यहाँ गो का पूजन, जो गाय जो होती हैं उनके पूजन करते हैं। दूसरे दिन गोहाल पूजा होती है, जो जहाँ पर गौशाला होती है वहाँ की पूजा होती है। गौशाला को दूसरे दिन साफ़ सुथरा किया जाता है, अल्पना से सजाया जाता है, गायों को नहलाया धुलाया जाता है, उनके शरीर को रंगा जाता है। तो ये गोहाल पूजा के अंतर्गत आता है। तीसरे दिन संटाऊ होता है। इसमें पशुओं को धान की बाली एवं मालाओं से सजाकर इसको खूंटते हैं। फिर चौथे दिन जाले होता है। इस दिन युवक युवतियाँ गृहस्थों के यहाँ से चावल दाल इकट्ठा करते हैं और पाँचवें दिन इसकी खिचड़ी बनाई जाती है और सहभोज किया जाता है। तो इस प्रकार जो ये त्यौहार है सोहराई, ये ख़त्म होता है, का अंत होता है। ये पाँच दिन तक चलता है ये पूजा। फिर आगे बढ़ते हैं लोग पढ़ते हैं टुसु पर्व के बारे में। तो यह त्यौहार सूर्य पूजा से संबंधित है। टुसु पर्व में सूर्य की पूजा की जाती है। यह मकर संक्रांति के दिन मनाया जाता है। यह कुर्मी समुदाय में ज़्यादा प्रचलित है। यह टुसु नामक कन्या की Smriti में मनाए जाने वाला त्यौहार है। इस अवसर पर टुसु मेला का आयोजन किया जाता है। टुसु मेला लगता है इस दिन। मकर संक्रांति के समय में टुसु मेला का आयोजन किया जाता है झारखंड के अलग अलग क्षेत्रों में। तो टुसु मेला का आयोजन किया जाता है। फिर आगे हम बढ़ते हैं लोग माघे पर्व के बारे में जानते हैं। माघे पर्व, यह पर्व माघ माह में मनाया जाता है। इस दिन कृषि वर्ष का अंत समझा जाता है। इस दिन ऐसा लग माना जाता है कि कृषि वर्ष का अंत हो गया तथा नए कृषि वर्ष का आरंभ किया जाता है। फिर अगला आगे बढ़ते हैं जनी शिकार। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्थान रखता है झारखंड के त्योहारों में, क्योंकि ये जनी शिकार जो त्यौहार है यह बारह वर्ष में एक बार मनाया जाता है और इस प्रकार का जो त्यौहार है पूरे भारत में ऐसा त्यौहार कहीं नहीं मनाया जाता है। ये अपने आप में काफ़ी अनोखा त्यौहार है। किस प्रकार से अनोखा ये आगे मैं बताती हूँ। महिलाओं के द्वारा पुरुषों का वेश धारण करके शिकार खेलने की प्रथा को जनी शिकार कहा जाता है। महिलाएँ क्या करती हैं कि पुरुष का वेश धारण कर लेती हैं और पुरुष का वेश धारण करके वे हथियारों से लैस होकर, जो पारंपरिक हथियारों से लैस होकर ये लोग शिकार खेलने निकल जाती हैं और इसी प्रकार के इसी पर्व को जनी शिकार कहा जाता है। यह झारखंड राज्य की अनूठी विशेषता है। ये झारखंड की अनूठी विशेषता है। इस प्रकार की प्रथा भारत के सिर्फ झारखंड राज्य में मिलती है और किसी राज्य में नहीं। इसमें महिलाएँ पुरुष वेश धारण करके परंपरागत हथियारों से लैस होकर आसपास के गाँव में शिकार खेलने निकलती हैं और रास्ते में जो भी पशु पक्षी मिलते हैं, चाहे वो बकरी हो, भेड़ हो, भैंस हो या फिर सुअर हो या फिर हंस हो, और जो जिस प्रकार के पक्षी पशु मिलेंगे, इन सभी का ये लोग शिकार करती हैं और अखरा में ले आती हैं। अखरा में लाने के बाद इसको पकाया जाता है और जितने लोग इसमें शामिल होते हैं सभी ये खाते पीते हैं, रात भर नाचते गाते हैं। यह बारह वर्ष में एक बार मनाया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला पर्व जो है वो देशाउली। तो देशाउली पर्व के बारे में जानते हैं। यह भी जनी शिकार की तरह बारह वर्ष में एक बार मनाया जाने वाला त्यौहार है। इसमें बड़ पहाड़ी या मराठ बुड़ू देवता को काड़ा की बलि दी जाती है। काड़ा मतलब होता है भैंस।
और मराड़ बुड़ू या बड़ पहाड़ी बड़ पहाड़ी मतलब सबसे बड़ा देवता और मराड़ बुड़ू मतलब पर्वत का देवता। तो इसका पूजा किया जाता है और इनको भैंस की बलि दी जाती है। और यह बलि जो होती है वो भ्यू भ्यू मतलब भूई भूइहरदार जो होते हैं उनके द्वारा दी जाती है। इस बलि को वही ज़मीन में गाड़ दिया जाता है, जो कड़ा की बलि दी जाती है, भैंस की बलि दी जाती है, उसको ज़मीन में गाड़ दिया जाता है। अब इस प्रकार अन्य पर्व भी हैं जो आदिवासियों में प्रचलित हैं, जैसे चांडी पर्व, सूर्याही पूजा, चाँद बारेक, रोग खेदना, जितिया, खल और खलिहान पूजा आदि। ये सभी त्यौहार जनजातियों के जीवन का एक अहम हिस्सा है, जो उनके जीवन को खुशियों से भर देता है और जीवन को का सुंदर उद्देश्य देता है। तो इस प्रकार जो त्यौहार से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण त्यौहार हैं जो जो इम्पोर्टेंट त्यौहार हैं, उसे भी मैंने आज के विषय आज के टॉपिक में आज के क्लास में मैंने महत्वपूर्ण त्योहारों को ही शामिल किया, क्योंकि सभी त्योहारों को शामिल कर पाना बहुत मुश्किल भरा काम था। तो लेते आज के क्लास में बस इतना ही, लेते हैं आपसे विदा मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।